जीवन परिचे सरोध वादक हाफिज अली खाँ वालियर के उस्ताद हाफिज अली खाँ जब काफी ब्रध्य हो गए थे तब उन्होंने किसी भी संगीत सभा आदी में सरोध बजाना बंद कर दिया किन्तु जिन व्यक्तियोंने उनके मधुर स्वरों को एक बार भी सुना है वे उन्हें कभी भी भुला नहीं सकते वे किसी राग को अधिक समय तक नहीं बजाते थे किन्तु उतने ही समय में राग का सार ऐसे धंग से प्रस्तुत करते थे कि मधुर स्वरों की फुल जड़ी मे श्रोता अपनी सुधबुध खो देता था। बजाते बजाते ऐसे धंग से दूसरे राग में चले जाते थे कि श्रोता दात तले अंगुली दबा लेते थे और आपके वादन की कर्णप्रियता बढ़ती जाती थी। आपकी आलाप करने की पधती अपनी निजी थी। राग की चुने हुए कर्णप्रियस्वर समुहों को ही प्रस्तुत करते थे और बेकार की स्वर समुहों में अपना और श्रोता का समय नश्ट नहीं करते थे। आपका सारा ध्यान रस निश्पत्ती पर इतना अधिक रहता था कि आप तबलिये के साथ लड़ंत भिरंत पसंद नहीं करते थे। रागों का चुनाव भी प्रचलित रागों से करते थे। प्रियवाद्य सरोध पर जवा की आगहात इतनी नियंतृत होती थी कि रस संचार में तनिक भी बाधा नहीं आती थी बलकी वृध्धी ही होती थी। आपके वादन में गाय की अंक का मिश्रन उस्ताद हाफिज अली का जन्म सन 1887 में ग्वालियर के एक संगीत परिवार में हुआ आपके पिता उस्ताद ननहेखा अपने समय के अच्छे संगीत अग्यों में से थे बचपन से ही वे हाफिज अली को संगीत की शिक्षा देने लेगे प्राचीन परंप्रा के अनुसार आपको धृपध हमार की शिक्षा दी गई पिता और गुरु की मृत्यू के बाद व्रिंदावन के पंडित गनेशी लाल चौबे से काफी समय तक धृपध हमार की शिक्षा ली उसके बाद रामपुर के प्रसिद सरोध वादक वजीर खां से शिक्षा लेने लगे हाफिज अली का स्वर ग्यान अच्छा हो गया था इसलिए वे वजीर खां की चाया में रहकर शीग रही एक अच्छे सरोध वादक हो गए ग्वालियर के महाराज आपकी वादन शैली पर प्रभावित हुए और आपको अपने दर्बार में नियुक्त कर लिया बीच बीच में आकाशवानी, संगीत गोष्ठियों और संगीत सम्मेलनों में आमंत्रत किये जाते और अपना कार्यक्रम देते आप अपने समय के बेजोर सरोदिये थे और प्रत्येक अच्छे अच्छे संगीत सम्मेलन में आपको अवश्य ही आमंत्रत किया जाता था तयारी, में भी आप किसी से कम न थे दस बजे के आसपास अभ्यास करने बैठते और बजाते बजाते पूरी रात बिता देते राष्ट्रपती ने आपको पुरस्कृत किया, संगीत नाटक अकादमी दिल्ली के फैलो भी चुने गए, सन 1906 में राष्ट्रपती ने संगीत की अथक सेवा करने के लिए आपको पद्मभूशन की उपाधी से विभूशित किया इसके पूर्व आपको आफताबे सरोध की उपाधी भी प्राप्त हो चुकी है, आपका देहाव सान 28 दिसंबर 1972 को दिल्ली में हुआ, आपके पुत्र अमजद अली खाने एक अच्छी सरोध वादक का स्थान ब्रहन कर लिया है